Hello all of you, अभी हम लोग डिस्कस करेंगे B C S L zero twenty two, ये असेंबली लैंग्वेज का प्रैक्टिकल क्वेश्चन पेपर है। previous year का क्वेश्चन पेपर मैंने लिया है, जून 23 का क्वेश्चन पेपर है। इसका भी पैटर्न बिल्कुल सेम है जैसे सी लैंग्वेज में हम लोगों ने डिस्कस किया था। इसमें भी टू क्वेश्चंस पूछे गए हैं, पर क्वेश्चन आपको 20 मार्क्स मिलेंगे और 10 मार्क्स आपके वाइवा के लिए रिजर्व होता है। इसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन है, उन्होंने रिक्वेस्ट किया है कि सर एक बार आप इसके प्रोग्राम को रन करके बताइए। तो मैं अभी आपको असेंबलर का यूज़ करके दोनों प्रोग्राम को रन करके बताने वाला हूं। यानी सेट वन मैंने लिया है, इस तरह से फोर सेट्स होंगे, तो सेट वन के दोनों क्वेश्चन को मैं आपको कंपाइल करके बताऊंगा। आपको क्या करना चाहिए कि इसके जो प्रोग्राम का जो फॉर्मेट है, आप जैसे M C S zero one में भी आपने स्टडी किया हुआ है, M C S zero one two एक सब्जेक्ट था कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन, आप लोगों ने स्टडी किया है, उसमें भी असेंबली लैंग्वेज आपने दो चैप्टर से स्टडी किए हुए हैं। तो उसमें जो प्रोग्राम का पैटर्न होता है वो प्रोग्राम का पैटर्न आपको याद होना चाहिए, उसका स्ट्रक्चर याद होना चाहिए। कई बार ये होता है कि उनके सिस्टम में असेंबलर नहीं होता है, यानी उसको कंपाइल नहीं कर पाते हैं, तो क्या करते हैं कि आपसे नोटबुक में लिखवा लेते हैं, नोटपैड पे राइट करवा लेते हैं। तो एटलीस्ट आपको फॉर्मेट पता होना चाहिए, आपको इस प्रोग्राम का स्ट्रक्चर पता होना चाहिए। कई बार ऐसा भी होता है कि स्टूडेंट को क्वेश्चन समझ में नहीं आता है। जैसे आप सी लैंग्वेज करते हैं, सी लैंग्वेज में क्वेश्चन आप समझ लेते हैं, बट असेंबली लैंग्वेज में क्वेश्चन समझना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है। तो एटलीस्ट आपको क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा है तो क्या करोगे, जो उसका स्ट्रक्चर है, फॉर्मेट है, वो भी आपको याद है और फॉर्मेट भी आपने लिख दिया तो जो टीचर होते हैं वो आपको पास कर देते हैं। तो आप एक बार जो इसके प्रोग्राम के स्ट्रक्चर है उसको याद रखिए, और जो असेंबली लैंग्वेज आपने स्टडी किया है, दो चैप्टर्स मैं बता रहा हूँ M C S zero one two subject में, उसमें दोनों चैप्टर्स के जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो आपको स्टडी कर लेना चाहिए। जैसे assembly program किस तरह से राइट करते हैं, assembly program में डेटा टाइप कैसे डिक्लेयर करते हैं, assembly program में रजिस्टर्स कितने होते हैं, कैसे यूज़ होता है, ये सारी बेसिक चीज़ आपको याद करके जाना चाहिए वाइवा के लिए। तो ये सब्जेक्ट भी आपका ईजिली क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो अभी मैं आपको दोनों program one by one write करके मैं आपको बताने वाला हूँ। ओके, देखो सेट वन का क्वेश्चन फर्स्ट लिया है मैंने, इसमें आपको लार्जेस्ट नंबर फाइंड करना है। यहाँ पे फोर बाइट्स का डाटा आपको इनपुट करना है और इसमें से जो हाईएस्ट बाइट होगा, यानी जिस बाइट में हाईएस्ट नंबर होगा उसको AL register के अंदर स्टोर करना है। देखो इसमें क्वेश्चन लिखने का तरीका यही होता है, इसी को यदि सी लैंग्वेज में लिखा होता तो इसका मतलब ये होता कि फोर नंबर्स आप इनपुट करो और उसमें से लार्जेस्ट नंबर आप फाइंड करके आप बताओ। तो यहाँ पे इस तरह से लिखा हुआ है, फोर बाइट्स का डेटा आपको लेना है और उसमें से जो हाईएस्ट बाइट होगा उसको एक AL register के अंदर स्टोर करना है आपको, राइट। अच्छा ठीक है, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि सॉफ्टवेयर कौन सा मैं यूज़ कर रहा हूं। E M U eight zero eight six emulator है एट ज़ीरो एट सिक्स का। आप इसको गूगल में सर्च कर सकते हो, डाउनलोड करके आप भी इसको प्रोग्राम में इसमें आप राइट कर सकते हो या कोई और भी सॉफ्टवेयर आप यूज़ कर सकते हो। तो ये कंपाइल करने से पहले मैं आप सबको ये बताऊंगा कि ये इसका एग्जीक्यूशन कैसे होता है, इसमें जितने कमांड्स है इसका मतलब क्या है। पहले मैं एक बार ये डिस्कस कर लूँ, उसके बाद फिर मैं इसको रन करके कंपाइल करके आपको बताऊंगा। ओके, तो देखिए सबसे पहले इसको देखो मैंने रीराइट कर लिया है दोबारा इसे बिग फॉन्ट में ताकि आपको दिखाई दे क्लियरली। अब इसमें आप देख सकते हो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है वही क्वेश्चन जो मैंने आपको बताया कि इसमें से हाईएस्ट बाइट आपको फाइंड करना है। तो इसके लिए देखो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं हंड्रेड एच ओ आर जी का मतलब क्या होता है, एक डायरेक्टिव होता है और इसका मतलब है कि जो मेमोरी का स्टार्टिंग लोकेशन है वो हंड्रेड है, ठीक है। इसका मतलब यस वाइवा में पूछा जा सकता है तो आप इस तरह से आंसर कर सकते हो। ये देखिए डेटा सेगमेंट है, yes M C S zero one two जो सब्जेक्ट था उसमें आप लोगों ने डेटा सेगमेंट इस तरह से आपने लिखा आ, लिखा होगा, डेटा सेगमेंट कंप्लीट इस तरह से लिखा जाता है और उसके अंदर आप वेरिएबल डिक्लेयर करते हो। यहाँ पर डेटा सेगमेंट को डिफाइन करने के लिए देखिए डॉट के साथ आपको यूज करना है और ये देखो वेरिएबल मैंने एक डिफाइन किया और इसमें फोर बाइट्स डेटा इस तरह से मैंने स्टोर किया है, इस चीज़ को आप ध्यान रखें। ये कोड सेगमेंट के लिए डॉट कोड से, और ये वाली जो लाइन है इसका मतलब होता है कि जो रजिस्टर है जनरल पर्पस रजिस्टर है और जो डेटा सेगमेंट है उसको इनिशियलाइज करने के लिए यूज किया जाता है। आप सबको मैं याद दिला दूं जो जनरल पर्पस रजिस्टर है A X, B X, C X and D X, ये फोर रजिस्टर्स होते हैं और इन सब के दो पार्ट्स होते हैं। कौन कौन से पार्ट होता है, highest part and lowest part, यानी ए एच और ए एल रजिस्टर के कॉम्बिनेशन से बनाया जाता है। इसका साइज क्या है, एट बिट्स होता है, इसका साइज क्या है, एट बिट्स होता है। और इस तरह से देखा जाए तो एक्स का साइज क्या होगा, सिक्सटीन बिट्स होगा। याद रखिए आपके एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ओके, बी एक्स का भी इसी तरह से होगा, इसके दो पार्ट होंगे, एच और एल दो पार्ट होता है, आप याद रखो, हाईएस्ट एंड लोएस्ट पार्ट, ठीक है। इसी तरह सी एच, सी एक्स का भी होगा, C H and C L. Okay, चलिए अभी हम लोग डिस्कस करते हैं ए एल को, क्योंकि हमारा जो रिजल्ट है वो ए एल मेमोरी के अंदर स्टोर करना है, राइट। तो देखो यहाँ पर आप देख सकते हो इस सेंटेंस का मतलब क्या है, A L comma X move करना है, एल कॉमा एक्स, इसका मतलब है जो एक्स की वैल्यू है वो ए AL register के अंदर स्टोर होगा। तो इस स्टेटमेंट का मतलब है ए AL register के अंदर अभी बाय डिफॉल्ट जो इसमें फर्स्ट नंबर आपने स्टोर किया होगा इस नंबर को स्टोर कर देगा ए एल के अंदर। क्लियर हो गया ये? यस, ये एच, एच का मतलब होता है हेक्सा, यहाँ पे आपको लिखना जरूरी नहीं है बट आप चाहो तो आपको लिख सकते हो। तो एल रजिस्टर के अंदर भी मैंने क्या स्टोर किया, एल के अंदर ये एट जीरो एटी स्टोर हो गया। अब देखो बी एल के अंदर आप देखो यहाँ पर B L X plus one, X plus one का मतलब है नेक्स्ट नंबर, नेक्स्ट नंबर क्या लिया हुआ है आपने, फोर लिया हुआ है, तो इसमें फोर स्टोर होगा। यहाँ तक क्लियर है। अब देखो इसको, इस लाइन का मतलब क्या है, कंपेयर करो B L register and A L register, ये ध्यान रखना है फर्स्ट पोजीशन पे बी एल रजिस्टर है, राइट। इसका मतलब क्या हुआ कि ये जंप अबव यानी फर्स्ट रजिस्टर की वैल्यू यदि अबव होगा यानी लार्जर होगा, ग्रेटर होगा, तो ये जंप करेगा कहां पर, वेल के पास। यानी वेल क्या है, ये जो वेल मैंने एक वेरिएबल लिया हुआ है इसको लेवल कहते हैं। आपने सी लैंग्वेज में भी इस तरह से डिफाइन किया होगा लेवल, तो इसका लेवल का नेम मैंने लिया हुआ है वेल, कुछ भी ले सकते हो आप। तो यदि एक कंडीशन ट्रू होगा तो अभी देखो वीएल की वैल्यू क्या है फोर और एल क्या है, एल क्या है एटी। अब इसमें आप चेक करो कि क्या एक कंडीशन ट्रू है, क्या बीएल जंप अबव यानी अबव है, ये लार्जर है, लार्जर होगा तभी जंप करेगा। जंप कहाँ करेगा ये भी आप देखना चाहोगे तो देखो जंप यहाँ करेगा। ये मैंने एक लेवल लिया हुआ है, इसका मतलब है कि ये BL की वैल्यू AL में स्टोर हो जाएगा। लेकिन जैसा कि अभी आप देख रहे हो यहाँ पर एक कंडीशन क्या है, ये फॉल्स है, तो ये आपका जंप प्रोसेस नहीं होगा। समझ में आ रहा है? चलिए अब कर्सर यहाँ पे आएगा। अब यहाँ पे देखो BL के अंदर क्या स्टोर करना है, BL के अंदर x plus two, x plus two का मतलब है कि ये नेक्स्ट नंबर, नेक्स्ट नंबर क्या है, 96 है, तो इसमें हमने यहाँ पर 96 स्टोर कर दिया। और उसके बाद AL register के अंदर क्या है, देखो फिर से कंपेयर करना है, BL फर्स्ट पोजीशन पे है, AL सेकंड पोजीशन पे है, यहाँ पे देख सकते हो आप। और इसमें BL की वैल्यू क्या है, 96 है, और AL की वैल्यू क्या है, आप देख रहे हो AL में पिछले स्टेप में क्या था, AL यस 80, तो यहाँ पर 80। अब इसको कंपेयर करो। अब देखो ये फर्स्ट नंबर क्या है, ये लार्जर है, जंप अबव, ये देखो जे कमांड जंप अबव, इसके बदले आप जे जी भी राइट कर सकते हैं, जंप ग्रेटर, इसका मतलब होता है जंप ग्रेटर देन, यानी फर्स्ट पोजीशन पे जो भी रजिस्टर होगा उसकी वैल्यू यदि लार्जर है तो ये जंप होगा। जंप कहाँ होगा, वेल, वेल पोजीशन पे देखिए क्या लिखा हुआ है मैंने, वेल पोजीशन पे लिखा हुआ है BL की वैल्यू AL में स्टोर हो जाएगा। तो इस केस में अब आप मुझे बताओ AL की वैल्यू क्या होगा, ये जो BL की वैल्यू है वो AL में स्टोर हो गया, तो AL के अंदर क्या स्टोर हो जाएगा, AL के अंदर क्या स्टोर होगा, 96 होगा, यस, यानी BL इक्वल टू ये आ जाएगा AL में, तो 96 कहाँ हो गया, AL के अंदर स्टोर हो गया। अब ये स्टेटस है, ठीक है। एक और कंपाइलेशन रह गया, इसको चेक करो। अब देखिए x, x प्लस थ्री क्या होगा, आप बता सकते हो, x प्लस थ्री का मतलब है ये नंबर आएगा, तो इस नंबर में यहाँ पर क्या है, आप देख रहे हो BL के अंदर क्या स्टोर हो जाएगा, ये 57, यही नंबर था, यस, फिर से देखिए ये 57 नंबर इसके अंदर स्टोर हो गया। अब आप देखो AL के अंदर क्या है, AL के अंदर 96 स्टोर हो चुका है। फिर से कंपेयर करो यहाँ पर, ये देखो कंपेयरिंग लाइन क्या है, BL फर्स्ट पोजीशन पे, देन AL, तो अब BL क्या है 57 और AL क्या है 96। अब इसको कंपेयर करो, क्या अबव है, जंप अबव, यानी ये लार्जर होगा तभी अबव करेगा, जंप करेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अबव नहीं है, यानी ग्रेटर नहीं है, ये कंडीशन क्या हो गया, फॉल्स हो गया। तो इसका मतलब अभी ये जंप नहीं करेगा, जंप नहीं करेगा। अब आपका प्रोग्राम टर्मिनेट हो जाएगा। प्रोग्राम टर्मिनेट करने के लिए ये वाली लाइन है, ये याद रखिए, आपसे वाइवा में पूछा जा सकता है। ये assembly program को टर्मिनेट करने के लिए ये हम लोग फंक्शन यूज करते हैं। ट्वेंटी एच फंक्शन फैमिली का नेम है, A H four C H इसका सिंटैक्स, राइट। तो ये दोनों सेंटेंस मिलाकर एक फंक्शन बनता है और इसका मतलब है, मतलब है कि ये प्रोग्राम को टर्मिनेट करने के लिए, जैसे सी लैंग्वेज को आप टर्मिनेट करते हो गेट सी एच से, इसी तरह इसको भी आप टर्मिनेट कर सकते हो। अब यहाँ पे प्रोग्राम टर्मिनेट हो गया। अब आप देखिए इसका मतलब है AL register के अंदर क्या आंसर रह गया, 96। तो आप देख सकते हो कि इसमें जो नंबर्स मैंने इनपुट किया था इसमें से हाईएस्ट क्या था, हाईएस्ट बाइट आपका 96 था, तो 96 इसके अंदर स्टोर हो गया।
ठीक है, चलिए ठीक है, मैं इसको कंपाइल करके आपको बताता हूँ कि किस तरह से ये एग्जीक्यूट होगा। देख रहे हो आप यहाँ पर, ये मैंने रन किया, आपको इस तरह से रन करना है। रन करने के बाद आप देख सकते हो आपके स्क्रीन पे इस तरह से एक पेज ओपन होगा। इसके बाद आप देखिए यहाँ पर ये रन कमांड फिर से रन करना है एक बार। अभी आप देख रहे हो यहाँ ए एक्स रजिस्टर के अंदर क्या है, जीरो जीरो एच एल, यहाँ पे देख सकते हो ए एच यानी हायर पार्ट जीरो और लोअर पार्ट जीरो है। इसको भी फोकस कीजिए आप लोग, देख रहे हो आप। अब इसको मैंने यहाँ पर दोबारा रन किया तो देखो प्रोग्राम रन करने के बाद यहाँ पे देख रहे हो ए AL register के अंदर क्या आ गया, 96 आ गया। यही था हमारा क्वेश्चन कि एल रजिस्टर के अंदर जो हाईएस्ट वैल्यू है वो इसके अंदर स्टोर हो जाए। ठीक है, अब आप इसको क्लोज कर सकते हो इस तरह से। यस, आप कह रहे हो नंबर चेंज करके मैं बताऊं तो मैं इसको नंबर चेंज कर देता हूं एक बार। ये देखिए मैंने यहाँ पर वन सिक्स ले लिया। ठीक है, अब देखते हैं क्या होता है। अब इसको फिर से सेव कर लो, रन करो और फिर से यहाँ पे रन करना है, ये ध्यान रखिए। आप ये रन करोगे तो ये देखिए अब हाईएस्ट वैल्यू नंबर क्या आ गया यहाँ पर एट जीरो एट ही आपका हाईएस्ट नंबर है। आप देख सकते हो जो रेंज दिया हुआ है इसमें क्या है, हाईएस्ट नंबर क्या है, एट जीरो एट। तो इस तरह से आप प्रोग्राम को रन करोगे, एग्जीक्यूट करोगे। और इसमें जितने भी कंपोनेंट है ये आपको पता होना चाहिए किसका मतलब क्या है, और जनरली आपसे वाइवा में यही पूछा जाएगा। ओके, देखो सेट वन का क्वेश्चन नंबर टू लिया है। इस क्वेश्चन में आपको एक नियर प्रोसीजर डिफाइन करना है। देखो प्रोसीजर का मतलब वही होता है जैसे आपने सी में फंक्शन डिफाइन किया, इसी तरह इसके अंदर असेंबली लैंग्वेज के अंदर आपको प्रोसीजर डिफाइन करना होता है और इसमें एक पैरामीटर पास करना है। पैरामीटर मीन्स आर्गूमेंट, जैसे आप सी लैंग्वेज में पास करते हैं इसी तरह इसमें एक पैरामीटर पास करना है और आपको ये चेक करना है कि इसकी जो पैरामीटर की वैल्यू है वो जीरो है या नहीं है। यदि उसकी वैल्यू जीरो है तो आपका subroutine टर्मिनेट हो जाना चाहिए, अदरवाइज वन रिटर्न होना चाहिए। ठीक है, क्वेश्चन समझ में आ गया। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इस क्वेश्चन को समझते हैं वन बाय वन, ये इसके सारे पार्ट्स को, उसके बाद फिर हम लोग कंपाइल करके देखेंगे। तो देखिए मैंने ये बिग फॉन्ट में यहाँ पे ले लिया है ताकि आप लोगों को ईजिली दिखाई दे, समझ में आए। तो देखो यहाँ पर ये सारी चीज़ें हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है। आप यहाँ पे फोकस कर सकते हो, ये बी एल रजिस्टर के अंदर मैंने जीरो इनिशियलाइज कर दिया है। देखो ये वाला पार्ट ऑप्शनल है, नहीं भी करोगे ये वाली लाइन तो इसका मतलब बाय डिफॉल्ट बी एल में जीरो होता ही होता है। और यहाँ पर देखो फर्स्ट टाइम मैंने नंबर को यहाँ ले लिया है वन, तो इसके अकॉर्डिंग एल में क्या स्टोर हो जाएगा वन। अब इसको देखो यहाँ, इसके बाद ये call check number, check number मैंने प्रोसीजर का नेम लिया है। क्वेश्चन में कह रहा था एक प्रोसीजर बनाओ, तो मैंने इस नेम से एक प्रोसीजर डिफाइन किया है, आप नीचे देख सकते हो। ये प्रोसीजर चेक नम और पी आर ओ सी है, देखो इस तरह से। और नियर कीवर्ड आपको यूज करना है, जैसा कि क्वेश्चन में दिया हुआ था कि नियर प्रोसीजर बनाना है, तो इस वजह से नियर कीवर्ड आपको यूज करना है। अब यहाँ पर देखो इसमें मैंने कंपेयर किया है एल और बी एल को। एल की वैल्यू क्या है अभी वन, इसके अकॉर्डिंग आपको बताना है ए वन और ये क्या है जीरो, इन दोनों को कंपेयर करेगा। अब यहाँ पे चेक करो जंप इक्वल, ये इसका मतलब है कि दोनों यदि इक्वल होगा तो कर्सर यहाँ जंप करेगा इक्वल लेवल के ऊपर। एक मैंने लेवल लिया हुआ है, देख सकते हो यहाँ पर, और इस लेवल के नीचे क्या लिखा हुआ है रिटर्न। ये रिटर्न वही रिटर्न है जैसे सी लैंग्वेज में जो फंक्शन बनाते हैं उसमें रिटर्न कीवर्ड यूज करते हैं। तो यहाँ पे आर ई टी इसका की, कीवर्ड यूज होता है, ध्यान रखना आप लोग, रिटर्न नहीं लिखना है, कंप्लीट आर ई टी लिखना है। तो इसका मतलब यह है कि यदि ये इक्वल होगा तो कर्सर यहाँ पे आएगा और ये टर्मिनेट हो जाएगा, यानी जो प्रोसीजर है, सब रूटीन है, वो यहाँ पे टर्मिनेट हो जाएगा। कब टर्मिनेट होगा? जब ये इक्वल होगा तब। लेकिन अभी क्या है, इक्वल नहीं है, इक्वल नहीं है तो इस केस में ये वाली लाइन काम करेगा, यानी AL register के अंदर वन स्टोर हो जाएगा। देखो क्वेश्चन में ही लिखा हुआ था कि जब दोनों इक्वल ना हो तो AL register के अंदर वन रिटर्न होना चाहिए, तो ये मैंने स्टोर कर दिया। अब क्या करो आप इसको ये एज्यूम कर लो कि AL register के अंदर मैंने वन की जगह मैं यहाँ पर जीरो कर लेता हूँ, जीरो पास किया तो देखो AL register में क्या होगा, जीरो होगा। अब यहाँ पे कंपेयर करोगे इसको तो क्या होगा, जीरो टू जीरो कंपेयर करोगे। अब क्या होगा, अब ये वाली लाइन वर्क करेगा, जंप इक्वल। इसका मतलब है कि दोनों नंबर इक्वल है तो ये कर्सर जंप करेगा इक्वल लेवल के ऊपर, और इक्वल लेवल में क्या डिफाइन किया हुआ है, रिटर्न। इसका मतलब है कि यहाँ से आपका जो प्रोसीजर है वो टर्मिनेट हो जाएगा, रिटर्न हो जाएगा। ठीक है, ये समझ में आ रहा है। तो चलिए अब मैं इसको एक बार आपको बता दूं कि किस तरह से सिस्टम पे एग्जीक्यूट होगा। आप देखो ये इस प्रोग्राम को मैंने यहाँ पर फिर से ओपन कर लिया, देखो, और यहाँ मैं रन करके बता रहा हूँ। अभी मैंने नंबर वन की वैल्यू क्या लिया हुआ है, वन लिया है यहाँ पर। ठीक है, अभी इसको रन कीजिए तो आप देख सकते हो रन किया। एक और बार यहाँ पे रन क्लिक करना होता है, देख सकते हो यहाँ पर AL register के अंदर क्या है, देखो जीरो वन है, यहाँ पे स्टोर हो गया। यस, अब इसकी वैल्यू चेंज करो, देखो यहाँ पे वन लिया था और बी एल की वैल्यू क्या है, जीरो, यानी ये इक्वल नहीं है। अब मैं दोनों को इक्वल करने जा रहा हूँ यहाँ पर, यानी नंबर के अंदर जीरो कर दिया, इसका मतलब है AL register के अंदर क्या स्टोर होगा, जीरो, और बी एल के अंदर जीरो। अब दोनों इक्वल है तो इक्वल है तो ये वाला स्टेटमेंट काम करेगा, यानी कर्सर यहाँ पे जंप हो जाएगा, यानी इसका आउटपुट कुछ भी शो नहीं करेगा। आप देख सकते हो रन किया मैंने, फिर से इसको कंपाइल किया। अब आप देखिए यहाँ पर AL register के अंदर क्या है, नथिंग, जीरो, देख रहे हो आप, कुछ भी नहीं, प्रोग्राम आपका यहाँ पर टर्मिनेट हो गया। ये देखो इस तरह से आप इसको देखो, सिंपल तरीके से मैंने आपको बताया, इससे और ज़्यादा कॉम्पैक्ट नहीं हो सकता, इसीलिए इस प्रोग्राम को आप एक बार प्रैक्टिस कर लेना। और इसमें जितने भी कमांड है, देखो प्रोग्राम एग्जाम में आप लिख पाओ या नहीं लिख पाओ डजेंट मैटर, बट इसके जो फॉर्मेट होते हैं ये फॉर्मेट आप ज़रूर याद रखिए। कोई भी क्वेश्चन आता है, मान लो कि आप कंप्लीट प्रोग्राम नहीं कर पाते हो तो एटलीस्ट ये फॉर्मेट राइट करके भी बता देते हो इसके, जैसे प्रोसीजर कैसे बनाते हैं, आपने जस्ट लाइक फॉर्मेट भी लिख दिया यहाँ पर, तो आपके मार्क्स मिल जाते हैं। और जनरली इसमें वाइवा पे ज़्यादा फोकस करना है क्योंकि आपके एग्जाम में इसमें वाइवा पे डिपेंड करता है आपके मार्क्स। ओके।